जय हिंद मेरे प्यारे साथियों CISF SI LDCE exam success में आप लोग सभी को मोस्ट welcome. अभी है आपका क्लास डेली वोकेब शो और ये आपका जो वोकेब शो नंबर है सत्रह नंबर क्लास है। और इसमें हम आज करेंगे कुछ इडियम्स का क्वेश्चन, कुछ वन वर्ड का क्वेश्चन, ठीक है, जो आपका एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन है, ठीक है। अभी देखिए सबसे पहले आपका क्या है, इडियम्स है। इडियम्स का मतलब हो गया, हिंदी में हो गया मुहावरा। आपका एलडीसी एग्जाम छोड़ के भी किसी भी एग्जाम जिसमें इंग्लिश है, ये ये सब को मतलब आपका इडियम्स, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन ये सब आते हैं, तो ये सभी एग्जाम के लिए बेनिफिशियल रहेगा। तो चलिए क्लास को शुरू करते हैं। देखिए इडियम्स फर्स्ट में क्या बोल रहा है कि apple of discord. Apple of discord का मतलब होता है किसी भी जैसे कोई झगड़े का जड़ या झगड़े का प्रसाद। प्रसाद मतलब कोई, मतलब किस कारण से झगड़ा हो रहा है। जैसे वर्तमान में यूक्रेन और आपका रशिया का जो, जो युद्ध हो रहा है, तो उसका झगड़े का जड़ क्या है, ठीक है। तो यही जो झगड़े का जड़ है उसी चीज को क्या बोलता है, एप्पल ऑफ डिस्कॉर्ड, ठीक है। तो उसी का क्या है आपका हो जाएगा रूट कॉजेज ऑफ फाइट, ठीक है। अभी देखिए ये हो गया दो नंबर है आपका, दो नंबर क्वेश्चन है जुडास किस। जुडास किस का मतलब होता है मतलब फॉल्स लव, अर्थात झूठा प्यार दिखाना, ठीक है। अर्थात आपका किसी का ऊपर कोई भी दिलचस्पी नहीं है, कोई भी प्यार नहीं है, मगर आप दूसरे के पास ऐसे झूठा दिखाते हो कि किसी का ऊपर मेरा बहुत ज़्यादा मतलब उससे मेरा लगाव है, बहुत ज़्यादा प्यार है, तो उसी चीज़ को क्या बोलता है, उसी चीज़ को बोलता है जुडास किस, ठीक है। इसका अर्थ हो गया फॉल्स लव। अभी देखिए तीन नंबर में क्या है, beat about the bush. Beat about the bush का मतलब होता है अर्थात कोई एक मेन टॉपिक है, उस टॉपिक को छोड़ के आप उसका मतलब उस टॉपिक को आप ले ही नहीं रहे हो, आप टॉपिक से हट के बात कर रहे हो, तो उसी चीज को क्या बोलता है, बीट अबाउट the Bush. तो इंग्लिश में क्या होगा, अवॉइडिंग द मेन टॉपिक. जो आपका टॉपिक है, मेन टॉपिक है, उसको मतलब अवॉइड कर देना, ठीक है। उसके बाद देखिए ये हो आपका वन वर्ड हो गया। अभी देखिए ए, आ, मतलब ये इडियम्स खत्म, अभी क्या है वन वर्ड। देखिए वन वर्ड में क्या बोल रहा है कि समवन हैविंग मेनी स्किल। तो समवन हैविंग मेनी स्किल इसको क्या बोला बोलते हैं, इसको बोलता है वर्सटाइल। मतलब ऐसा कोई बंदा है जैसे बहुत सारा, अ, बहुत सारा चीज में क्या होता है वो पारदर्शी होता है, अर्थात उसको बहुत सारा स्किल आते हैं, ठीक है। अभी देखिए पांच नंबर में क्या है, one who perform daring gymnastic feats. अर्थात ऐसा कोई आदमी है जो जिम्नास्टिक मतलब, जो जिम्नास्टिक होता है वो जिम्नास्टिक परफॉर्म करता है, बहुत सारा मतलब तरीका से करते हैं, तो उसको क्या बोलता है? एक्रोबेट, ठीक है। अभी देखिए उसके बाद छह नंबर में क्या है कि one who is unable to pay his डेप्ट, अर्थात ऐसा कोई आदमी है जो अपना ऋण चुकाने में असमर्थ हो, तो उसको क्या बोलता है? बैंकरप्ट या इंसॉल्वेंट, ठीक है। अभी देखिए सात नंबर क्वेश्चन क्या है, सात नंबर क्वेश्चन बोल रहा है कि एक्सक्लूसिव प्रोसेशन और कंट्रोल ऑफ एनीथिंग, अर्थात कोई एक मार्केट है, मार्केट में आपका जैसे एक जो एक छत्राधिकार होता है ना, अर्थात आप ही ने उस मार्केट का ऊपर कंट्रोल करके रखे हैं, तो इसी चीज को क्या बोलता है? मोनोपोली, अर्थात आपका कोई भी प्रतिद्वंदी नहीं है, आपका कोई भी विरोधी पक्ष नहीं है, तो उसको क्या बोलता है? उस चीज को बोलता है मोनोपोली, ठीक है। अभी देखिए आठ नंबर में क्या बोल रहा है, आठ नंबर में बोल रहा है कि the study of collection of coins, अर्थात जैसे पुराना पुराना जो कॉइन्स होता है उस कॉइन्स को कलेक्शन मतलब कलेक्शन करके जो उसको स्टडी किया जाता है तो उसको क्या बोलता है? न्यूमिस्मेटिस्ट, ठीक है। इसका जो स्पेलिंग करेक्शन में भी इसको प्रैक्टिस करके रखिएगा, थोड़ा लिख के प्रैक्टिस करिएगा ताकि इसमें स्पेलिंग करेक्शन आने से आप इसको कर सकते हैं। उसके बाद देखिए नौ नंबर में क्या है कि वन who hates women, अर्थात ऐसा कोई आदमी है जो, जो वोमेन को या महिला को या औरत को क्या करता है, मतलब हेट करता है, घृणा करता है, तो उसको क्या बोलता है? मिसोगेनिस्ट। मिसो मतलब क्या हो गया? घृणा करना, और गेनिस्ट का मतलब होता है जो गाइनो से आया गेनिस्ट, ठीक है, अर्थात ये लेडीज से संबंधित है, ठीक है। अभी देखिए दस नंबर में क्या है, ये women with dark dark brown hair, तो ये जैसे एक महिला जिसका क्या है, जो हेयर है ब्राउन है, डार्क ब्राउन है, तो उसको क्या बोलते हैं? ब्रूनेट। ब्रूनेट क्या हो गया आपका, ये हो गया आपका मतलब इसका सही मीनिंग, ठीक है। अभी देखिए ग्यारह नंबर में क्या बोल रहा है कि to officially take private property away to seize, तो मतलब ऐसा कोई जैसे प्राइवेट प्रॉपर्टी को सीज किया लिया जाता है तो उसको क्या बोलता है? कॉन्फिस्केट बोलता है, ठीक है। अभी देखिए बारह नंबर क्वेश्चन क्या है, बारह नंबर क्वेश्चन है कि someone who scientifically study the bird, अर्थात ऐसा कोई आदमी है जो वैज्ञानिक सम्मत तरीके से जो बर्ड या जो पंछी का जो पढ़ाई करता है तो उसको क्या बोलता है, उसको बोलता है आपका और ऑर्निथोलॉजिस्ट, ठीक है। अभी देखिए तेरह नंबर में क्या है, और ये आपका आज का लास्ट क्वेश्चन है कि something which is imaging to be real but actually does not exist, अर्थात ऐसा कोई चीज है जिसको आपको दिखाई देता है, मतलब काल्पनिक तरीके से दिखाई देता है, अर्थात वो असल में वहाँ पे एग्जिस्ट करता नहीं है, अर्थात वहाँ पे उस चीज है ही नहीं, तो उसको क्या बोलता है? फिगमेंट, जिसको हिंदी के बोलता है जो मरीच, मरीचा बोलता है, अर्थात ये आपका क्या बोलता है आप थोड़ा कमेंट कर लीजिएगा। इसमें क्या है, जैसे मरुभूमि में जो चीज दिखाई देता है कि आपको बालू में दूर से देखेंगे तो आपको पानी दिखाई देगा, और असल में हकीकत में उस प्लेस में जाओगे तो आपको पता चलेगा वो कुछ नहीं है, ठीक है। वो इंटरनल रिफ्लेक्शन के कारण होता है, ठीक है। तो ये हो गया आपका तेरह क्वेश्चन। आपको कैसा लगा बताइएगा, अच्छा लगने से लाइक शेयर और सब्सक्राइब पक्का करिएगा, ठीक है। तो चलिए, जय हिंद, जय भारत।